हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पठन अभियान की गतिविधि पत्रक कर रहे हैं। ये class 6 से एट के लिए आया है और इसका सीरियल नंबर है फाइव। ये ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी के लिए आया है। चलिए बच्चों शुरू करते हैं। समय बहुत कीमती है। हमारे अध्यापक हमें हर काम समय के अनुसार करने के लिए हमारा मार्गदर्शन करते हैं। काम समय पर करने में घड़ी हमारी मदद करती है। आइए अब समय के बारे में और जानते हैं। बच्चों, आप यहाँ समझ ही गए होंगे इस पैराग्राफ को पढ़ने से कि हमें आज समय के बारे में पता करना है, क्योंकि समय बहुत ही कीमती होता है। अच्छा, आप समय को कैसे देखते हैं? हम घड़ी की मदद से देखते हैं और आजकल तो हम मोबाइल से, टीवी से भी समय का पता कर सकते हैं। एक घंटे में होते हैं साठ मिनट और एक मिनट में होते हैं साठ सेकंड। बच्चों, एक दिन में कितने घंटे होते हैं? एक दिन में होते हैं चौबीस घंटे। लेकिन घड़ी में तो हमें बारह तक का टाइम दिखाया जाता है, तो फिर हम दिन और रात में अंतर कैसे करते हैं? चलिए इसे पढ़ते हैं और इसको पता करते हैं। बारह घंटे के अंतर के लिए हम ए एम और पी एम का उपयोग करते हैं, जिसे रात के बारह बज के एक मिनट से दिन के ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक हम ए एम का इस्तेमाल करते हैं। बच्चों, जब रात को घड़ी में बारह बज जाते हैं, उसके बाद जितना टाइम ऊपर होने लगता है उसके साथ हम ए एम लिखने लगते हैं। इससे हमें पता चलता है कि हम रात के बाद के समय की बात कर रहे हैं। और सुबह दोपहर होने से पहले जब ग्यारह उनसठ का टाइम हो जाता है तब तक हम ए एम लिखते हैं, यानी सुबह के बारह घंटों को के लिए हम ए एम से लिख करके पता करते हैं। दिन के बारह बजे एक मिनट से रात के ग्यारह बज के उनसठ बजे तक हम पी एम का इस्तेमाल करते हैं। जब दोपहर में बारह बज जाते हैं, उसके ऊपर समय जाने लगता है, तो हम उसके लिए पी एम लिखना शुरू कर देते हैं। इससे हमें पता चलता है कि अब यह शाम के बारह घंटे वाला टाइम शुरू हो गया है और रात के ग्यारह बजकर उनसठ मिनट के साथ तक हम पी एम लिखते रहते हैं। पी एम हमें यह बताता है कि हम दोपहर से लेकर रात तक के समय को के बारे में बात कर रहे हैं। उदाहरण, प्रातः छः बजे की घड़ी को हम प्रातः छः बजे तथा सायंकाल के छः बजे की घड़ी को सायं छः बजे कहा जाता है। आओ कोशिश करते हैं। यहाँ पर कुछ समय दिए गए हैं और खाली स्थान दिया गया है, जैसे कि यहाँ पर है और यहाँ पर है, इसे हमें भरना है। समय है सुबह चार बजे, तो हमने इसको लिखा चार ए एम। अब आपको बताना है कि अगर सुबह नौ बजते हैं तो हम ए एम लिखेंगे या पी एम। हम लिखेंगे नाइन ए एम। और अगर शाम को सात बजते हैं तो हम क्या लिखेंगे, सेवन पी एम।
नीचे कुछ कार्य दिए गए हैं। बच्चों, यहाँ पे घड़ियाँ दिखाई दे रही हैं। अब इन घड़ियों में आपको एक एक्टिविटी करनी है। देखते हैं क्या एक्टिविटी है। जब आप ये काम करते हैं तो नीचे दी गई घड़ी पर दिखाएँ। यहाँ पर कुछ एक्टिविटी लिखी हुई है। इस ये एक्टिविटी आप किस टाइम करते हैं तो वो टाइम आपको इस घड़ी में लिखकर दिखाना है। सुबह उठने का समय, आप सुबह कितने बजे उठते हैं? मान लीजिए आप सुबह छः बजे उठते हैं तो छः बजे उठकर आप समय कैसे बताएँगे? छः ए और घड़ी में छः बजे की सुई दिखा देंगे, क्योंकि इसी को देखने से हमें समय का पता चलता है। खेलने का समय, आपका खेलने का समय क्या है? शायद शाम के चार बजे, तो आप लिखेंगे चार पीएम, क्योंकि यह शाम वाला टाइम है जो दोपहर के बाद शुरू हुआ है, और यहाँ पर आप घड़ी में चार बजा देंगे। घर पर पढ़ाई का समय, घर पर आप सुबह पढ़ने बैठते हैं या शाम को? मान लीजिए आप सुबह नौ बजे पढ़ने बैठ जाते हैं तो हम लिखेंगे नाइन ए एम और यहाँ पर घड़ी में दिखाएँगे नौ बजे का समय। परिवार के साथ वक्त बिताने का समय, हम रात को जब खाना खाते हैं तो अक्सर हमारा पूरा परिवार उस समय हमारे साथ होता है। और रात का खाना किस टाइम खाते हैं हम? आठ बजे, तो हम लिखेंगे एट पी एम। बच्चों, यहाँ पर ये टाइम आप अपने अनुसार भी लिख सकते हैं। तो आठ बजे बनाने के लिए हम क्या लिखेंगे? यहाँ पर हम आठ पर सुई दिखाएँगे और बारह पर सुई दिखाएँगे। तो आप सभी को अपनी कॉपी के अंदर इसी तरह की घड़ियाँ बनानी है और उन घड़ियों में अपने अनुसार समय दिखाना है। आप कोई भी समय दिखा सकते हैं। यहाँ पर फिर से चार घड़ियाँ दी गई हैं, हमें क्या करना है चलिए देखते हैं। उपरोक्त घड़ी ए बी सी डी में अंकित समय से संबंधित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पर तीन प्रश्न दिए गए हैं और यहाँ पर चार घड़ियाँ दी गई हैं। कौन सी घड़ी का टाइम हमारे दिए गए प्रश्न से मिलता है? प्रश्न एक, कौन सी घड़ी में ढाई बजे हैं? यहाँ पर देखिए बच्चों, किस घड़ी में दो के पास तुम्हें सुई दिखाई दे रही है? हमें दिखाई दे रही है यहाँ पर, ये दो पर है और ये छह पर है। छह का मतलब, इसका मतलब होता है कि तीस मिनट। जितने पर भी ये मिनट वाली सुई होती है उसको हम पाँच से गुना कर देते हैं। यह सुई अब छह पर है तो इसलिए मैंने पाँच से गुना किया तो दो बजकर तीस मिनट, दो बजकर तीस मिनट को हम ढाई बोलते हैं।
तो यहाँ पर हम कौन सी घड़ी में दिखाई दे रहा है? डी घड़ी में। घड़ी बी में कितने बजे हैं? हमें बताना है कि बी में कितने बजे हैं। बी में बजे हैं बारह। लेकिन उन्होंने यह नहीं बताया हुआ कि हम सुबह के समय की बात कर रहे हैं या शाम के समय की बात कर रहे हैं, तो हम सिर्फ बारह लिख देते हैं। किस घड़ी में बारह बजने में दो घंटा पैंतालीस मिनट शेष है? यहाँ पर हम किस अंक में दो घंटा और पैंतालीस मिनट जोड़ दें तो हमारा बारह आ जाता है। यह आता है घड़ी सी में। देखिए बच्चे कैसे हमारे नौ बजे हैं, तो नौ में जब हम दो जोड़ते हैं तो हमारा बनता है ग्यारह, और इसमें साथ में पंद्रह मिनट हैं, और पंद्रह मिनट में जब हम पैंतालीस मिनट जोड़ते हैं तो हमारा बनता है साठ मिनट, और साठ मिनट का मतलब एक घंटा, यानी ग्यारह में एक जुड़ गया तो बन गया बारह। इसका मतलब घड़ी सी इसका आंसर है। बच्चों यहाँ पर कोविड से संबंधित भी एक संदेश दिया गया है। कोविड के संदर्भ में उचित व्यवहार संबंधी कैब संदेश। नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन और पानी से धोएं। बच्चों घर पर रहें, स्वस्थ रहें, पढ़ाई करते रहें और गतिविधि पत्रक करके नई नई चीज़ें सीखें। आज की वर्कशीट में बच्चों इतना ही है। जल्द ही नेक्स्ट वर्कशीट के सॉल्यूशन के साथ मिलेंगे।